हेलो एव्रीवन गूट मॉर्निंग जैसिक आश्टना वेल्कम बेक टो वे निव लोग बस आज का व्लोग तो स्टार्ट करते हैं बहुत लेट से अभी ग्यारा बज गये है और रेजुपी टूशन से आ गई है बापिस और यहां पर हमारे ब्रंच की हो रही है तैयारी ब्र क्योंकि लन्च का कुछ पता नहीं है मूमे आज किया बनने में जरू इना है तो ऑद्धी पर लेक्रीन आयों इक तीमिश्क जाते में हें तो और व्रून कर तो जाते है तो ये घुर जाती हैं इस्पाफिस दूसरी बात कि पापा सुबह सुबह जब ऑफिस गए थे तब सुवीचार पापा देखे गए थे तो वह सुवीचार पर पहले आप देख लो आज का सुवीचार हैं बीना किसी स्वार्थ किसी का बला करके देखिए आपको यह तमाम उल्जने उपर वाला सुल्जा देगा टो जैसे कि मैंने आपको कल बताया था किहम मंधिर को यहां पर सेट को इस तो फाइनली मंदिर हम ने यहां पर लगा दिया है और गाना-जी पीना दोके चीज काफी है वो है खाना तो आज हाने के लिए स्पेशल कुछ खाना बनाएंगे तो अभी तो मैं बना रही हूँ पीजा का रोटला आई मीन पीजा बेस जो भी मैं बनाऊंगी और रेसिपी भी शेयर करूंगी और रात को हम खाएंगे पीजा और रातिकवाय का मूल अच् अज ममी वो गा देंगे तो शायद हमारे जो छोटे कनेया है वो मां जाए पता नहीं वो सुभी से तो मेरे साथ तोके लेकि ममी के साथ थोड़े हाँ काई यह इन इतलों पादू नहीं पादू अपने गर साब करी थोड़े को तो सिंदू पड़े है तो अब खाने के लिए अच्छा मिल जाएगा तो आतिक भाय को याद भी नहीं रहेगा कल्द क्या हुआ था यह तो चलो भी कदे थे हमारे जो पीजा बेज उसकी रेसिपी स्टार्ट दोपर का मारा मैंगनुं बनाना की सब्जी और रोटी है सिंपल खाना ही है बनाना तो अब आये नहीं है बनाना जो सब्जी है वो क्या है कि आपको जब भी खाना है खाने के लिए बैठना है तभ दस पंद्रा मिनिट पहले बनाए क्योंकि वो जो बनाना हो दे हैं ब्लेक हो जाते है इसलिए वो लेट बनाएंगे और अभी बना देंगे पीजा बेस मेडा तो सोच रहे हूं मेडा बनाओ या गेहू बनाओ देख थी वो भी कॉमसा बनाओ भी तो मनें मेड़ा बार निक अधिगे गाव क्या का अधि हुआ न निकाले च्वती ओनाओ पढ़र थी तो यो पर अजी नवालाईवी छे संगीता बेन केम तोड़ी नाएख्या इट्सो क्या इट्सो क्या बेड़ा आपड़े नवालाईए आपड़े संगीता आंटी नापद नथी अवे तोफान बो करेचे तो खावानू कोण बनाऊचे बाद में और रेजु रखर ने करने जाते हैं और बाएज रसे मना पड़ेगा आजकल सब लोग गुसा हो रहे है तापमान बढ़ गया है ना तो मोगेच का पारा भी बढ़ गया है अभी सब का या पर चुपचा बैठ गई है गर्मी हो जाएगी तब बाहर आ जाएगी चलो में भी अपना काम शुरू करते हैं नहीं तो मुझे भी लेट हो जाएगा पीजा बनाई है अभी माल पीजा का बेस बना रहे है आमें पीजा का बेल बना रहे है कुछ खाव कैरोस बनाई नथी शाक नथी तो इसके लिए पहले हम दूद में थोड़ा पानी मिलाएंगे और इसमें टालेंगे थोड़ी शक्कर शक्कर के बाला हम डालेंगे एक्टिव इस्ट इस्ट तो क्या दारें नसी डालवानों ये वाला एक्टिव इस्ट अच्छी तरह सी लेंगे जोड़ी कॉम ढग देंगे थोड़ी दिर के लिए तो चलो जबके एक साइट पर रख देंगे तब तक हम इसमें आटा साम लेंगे तो यहां पर मैंने लिए थोड़ा गिल काटा और आदा गिल को और आदा मेंदा है थोड़ा रवा रवा को शायद दू बड़े समस्च इतना है और अब इसमें डाल दूंगी में नमक बस बस अभी नमक डाल दूंगी अभी और गाना अभी के आए कि यह स्टेंड है वो पीछे की तरफ है तो मुझे बार-बार मूट के आपके सब में देखना पस देगा क्योंकि यहां पे स्टेंड रह नहीं सकता है तो थोड़ी जिक करें वेकिन आप मैनेज कर लेना प्लीज तो अभी इसमें डाल देंगे एक चमत जितना तेल अची तरह से अब मिक्स कर देंगे तो अभी यह इस्टे वहाँ पे रखाएं वह में 10 मिनिट तक रखना है ताकि अच्छी तरह से पूल जाए आप देख सकते हो शाय यह उपर इस तरह का हो जाएगा तो आपका इस एक्दम अच्छा है तो भी 10 मिनिट हो गई है और यहां पे हमारा इस्टे वह एक्दम खु तो थोड़ा और पानी यहां पर हो डाटके हम दो तैयार कर देंगे अभी यह आपको थोड़ा धिलना है मतलब कि रोटे का डो हम जैसे तियार करते है वैसे ही हमें धिलना ही रखना है ज्यादा कड़क में बनाना है आटे को थोड़ा तेल के साथ ग्रीस करके फिर से भूल देंगे और 15-20 मिनिट तक डग देंगे तो अभी इतना है लोट 20-25 मिनिट के बाद यह थोड़ा मोटा हो जाएगा फूल जाएगा आची तरह से क्योंकि इस्टम ने डाला है इसलिए तो अभी हम इसे डग देंगे जबी बोट डो हमारा रेडी होता है तब तक हम दो पैर की रोटी का डो रेडी कर देदे चलो फटा पटसे तो यहां पे अभी आठा बफूल गया है एकदम मस्क और हेजु अभी गुंद रही है एसे मुका मारके गुंदना है करब पूरा और अच्छी तरह से गुंद देना है बात में बेल के सेखना है बस इजी है कुछ खास है नहीं तो बस अभी बेल के भी आपको बताएंगे कैसा है और टोपिंग का तो आपको बताएंगे आपके फैबरेट वेजिस या चीज या पीजा टोपिंग वह सभी डालन अभी क्या है कि पीजा वेज रेडी होगा तो रात को फटाफक से बन जाएंगे तो बीचार करेंगे और लोस्टिक पैन रखेंगे और बेल लेंगे पीजा आपको जैसा पसंदो ठीक पसंदो तो ठीक चोपी जैसा भी पसंदो साइज वेशाप कर सकते हो तो हमारे गर में ज्यादा तर तो पत्ले बीजे पसंदे तो मैं एक दम पत्ला बेजी बनाऊँगी क्या एक ज़्यादा क्रिस्पी हो जाए तो खाने में अच्छा लगते आपको श्रूरत पड़ इसे इसे कर देना है ताकि फूले नहीं और भी कचापका सेक लेना है तो बहुत इजी बहुत यहां पर हो गया है पीजा बेज रेड़ी हमारा और अभी हम रोटी बना लेंगे फटापट से और यहां पर मैंने टमाटर कट करके रखें तो बनाना आएंगे तब सब्ची बनावेंगे तो अभी बज़े साड़े पांच और रेजु यहां पर उठ गई है कब की उठ गई ह बेजु क्यों आज जल्दी जल्दी क्यों उठ गई आज तू पीजा खाना है एट लेओ अवे इस तो बनी गया चे करे अवे सू लेवा जवानों चे आवे टीज येस बीजू एड़ी टाबल्स एक्टेमठी पांप पछी गाजर पछी तमेटा पछी केबेज पछी कोली फ्लावर खोली फ्यावर श्यावर कोली अवे बचाम के तो बहुत ही एक्साइ्ट टेए पीजा खाने के लिए क्या तो पीजा पाटी होने वाली है आपक तो पता नहिंए चलो आपक fautormद क़्ेश्टह वल Lex me तो आपको थोड़े एल्प करनी पड़ेगी तो इन डायरेक्ली ना बोला है या डायरेक्ली ना बोलते हैं अभी आती पहर उठे ही है लगता है पीजा खाके ही मानेंगे अभी और साथ ही जाद मों में अभी बजन गा देंगे एक मेरा मकडारे रामजी कुंबार ना काची माटी ती एले गडियारा मकडारे रामजी कुंबार ना कुंबारे कारी गरी गजब करी छे चाकडे चड़ावी ना काया गडी छे गाटो जुदा जुदा घडियारा मकडारे रामजी कुंबार ना दोरी संचार ती एयमने रामाडतो गडिक हसावतो ने गडिक रड़ावतो तो मयना को लेेने मुक्या रामकडारे रामजी ना ना मना अमिर अ मकडारे रामजी कु बार ना राम cao अब तक पिगयार में भी को जी चलो अबई कि अअको प्रभ धछिस सभाonst पर आंदम करि imp खुध मन हम नहीं। तो अब इस सब कुछ सामाने के घर पे आ गए है और अभी हम सब कुछ ठेकाने करेंगे तैयारी भी करेंगे रात के खाने की तो आज का वीडियो अभी यहीं पर कर देते क्योंकि अभी मुझे एडिटिंग तो करना पड़ेगा बाद में पीजा बनाना है तो थोड़ा लंबा है अच तो अब हम मिलेंगे कल तो प्लीज लाइक कर देना, शेर कर देना, सब्सक्राइब कर देना और बस यू ही हमारे साथ प्यार बनाए रखना तो बाबाई